नमस्कार, Drishti IAS के Audio Article प्रोग्राम में आपका स्वागत है। हमारा आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस में प्रकाशित लेख 19 years of Reserve Bank of India, its history, how it navigated times of crisis के सारांश पर आधारित है। इसमें टीम दृष्टि के इनपुट्स भी शामिल हैं। यह आर्टिकल सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र तीन के अर्थव्यवस्था खंड से जुड़ा हुआ है। तो आइए आर्टिकल की शुरुआत करते हैं। देश के पूर्व प्रधानमंत्री और भारत रत्न से सम्मानित अटल बिहारी वाजपेयी ने एक बार कहा था, सरकारें आती जाती रहेंगी लेकिन यह देश रहना चाहिए। यानी देश की बुनियाद सरकारें नहीं बल्कि इस देश की जनता, संस्थाएं, सेनाएं और स्टील फ्रेम ऑफ इंडिया है। तभी तो सरकार के बदलने के बावजूद ये संस्थाएं अपने मूल्यों में परिवर्तन नहीं करती, बल्कि देश के संवैधानिक, सांस्कृतिक, आर्थिक ढांचे के संरक्षण के लिए किसी भी सरकार के साथ मिलकर लगातार काम करती रहती हैं। वह चाहे भारत के सांविधिक निकाय हों या संवैधानिक आयोग या नियामक प्रणाली। भारत में कई संस्थाएं तो ऐसी हैं जिनका जन्म भारत की स्वतंत्रता से पूर्व ब्रिटिश काल में हुआ है, लेकिन अपने पुराने मूल्यों को भुलाते हुए आज ये संस्थाएं देश विदेश में भारत के हित बढ़ाने का काम कर भारत के विकास को गति प्रदान कर रही हैं। ऐसी ही एक संस्था है केंद्रीय बैंक आरबीआई यानी Reserve bank of India. आज भारत की वित्तीय स्थिरता सुनिश्चित करने, भारत के विकास को गति देने और भारतीय अर्थव्यवस्था को आकस्मिक संकट से बचाने में रिजर्व बैंक की भूमिका सराहनीय है। आज़ादी के पूर्व बनी यह संस्था आज वैश्विक पटल पर देश को वित्तीय रूप से आत्मनिर्भर बना रही है। वह चाहे रुपए के अंतर्राष्ट्रीयकरण द्वारा ऐसा करने का प्रयास हो या यूपीआई को ग्लोबल बनाने की दिशा में लगातार काम की। हाल ही में आरबीआई ने अपनी स्थापना के 90 वर्ष पूरे किए हैं। इस दौरान आयोजित समारोह में देश के प्रधानमंत्री ने भी भारत की आर्थिक विकास में आरबीआई के महत्व पर जोर दिया। तो वहीं समय के साथ बदलते आर्थिक माहौल में आरबीआई के लचीलेपन की तारीफ करते हुए इसे भविष्य की चुनौतियों के लिए तैयार रहने को कहा। वैसे तो हम सब आरबीआई को एक केंद्रीय बैंक के रूप में जानते हैं जो देश की बैंकिंग प्रणाली को रेगुलेट करता है, लेकिन इसका काम सिर्फ इतना भर नहीं है, बल्कि काले धन को रोकने, देश में वित्तीय स्थिरता सुनिश्चित करने, डिजिटल लेन देन और वित्तीय समावेशन को बढ़ावा देने जैसे अनेकों काम भी इससे जुड़े हुए हैं।
आरबीआई ने 90 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में आज के इस Audio Article में हम इतिहास से लेकर वर्तमान तक आरबीआई की कार्यप्रणाली समझने का प्रयास करेंगे। तो भविष्य में इसके सामने क्या चुनौतियाँ हैं, यह भी समझेंगे। आर्टिकल की अपनी इन रूपरेखा के इर्द गिर्द आइए अपनी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। तो सबसे पहले हम इतिहास जानते हैं। आरबीआई की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। इसकी स्थापना के लिए कानून मार्च 1934 में अधिनियमित किया गया था, जबकि बैंक गठन, शेयर पूंजी जारी करने और केंद्रीय और स्थानीय बोर्डों की स्थापना से संबंधित प्रावधान 1 जनवरी 1935 से लागू हुए थे। आपको बता दें कि इसकी स्थापना में डॉक्टर अंबेडकर का भी हाथ है। असल में भारतीय रिजर्व बैंक की संकल्पना डॉक्टर अंबेडकर द्वारा हिल्टन यंग कमीशन, जिसे भारतीय मुद्रा और वित्त पर रॉयल कमीशन के रूप में भी जाना जाता है, उनकी पुस्तक the problem of the rupee, its origin and its solution के आधार पर प्रस्तुत दिशा निर्देशों से मिली थी। इसकी स्थापना के साथ इसने सरकार से मुद्रा नियंत्रक और इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया से सरकारी खातों के प्रबंधन का कार्य संभालने का कार्य शुरू किया। इसके गठन का उद्देश्य बैंक नोटों को विनियमित करना, मौद्रिक स्थिरता सुनिश्चित करने की दृष्टि से भंडार बनाए रखना और देश की ऋण एवं मुद्रा प्रणाली को अपने लाभ के लिए संचालित करना था। शुरुआत में इसका केंद्रीय कार्यकाल कोलकाता में स्थापित किया गया था। बाद में वर्ष 1937 में इसे स्थायी रूप से मुंबई में स्थानांतरित कर दिया गया। आपको बता दें कि केंद्रीय कार्यालय वह जगह है जहाँ आरबीआई की नीतियाँ बनाई जाती हैं। आरबीआई के पहले गवर्नर ऑस्ट्रेलियाई सर ऑसबॉर्न आर्किल स्मिथ थे, जो इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया के दो प्रबंध गवर्नरों में से एक थे। वहीं वर्ष 1943 में सर सी डी देशमुख इसके गवर्नर बनने वाले पहले भारतीय थे। इसके साथ ही क्या आपको पता है कि आरबीआई ने न केवल भारत के बल्कि पाकिस्तान और बर्मा के केंद्रीय बैंक के रूप में भी कार्य किया है। असल में बर्मा यानी वर्तमान म्यांमार 1937 में भारतीय संघ से तो अलग हो गया था, लेकिन रिजर्व बैंक ने बर्मा पर जापानी कब्जे तक और बाद में अप्रैल 1947 तक बर्मा के लिए केंद्रीय बैंक के रूप में कार्य करना जारी रखा था। वहीं भारत के विभाजन के बाद रिजर्व बैंक ने जून 1948 तक पाकिस्तान के केंद्रीय बैंक के रूप में भी तब तक कार्य किया जब तक स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने परिचालन शुरू नहीं कर दिया। अपनी स्थापना के समय यह एक शेयरधारक बैंक के रूप में स्थापित किया गया था, लेकिन बाद में 1 जनवरी उन्नीस को इसका राष्ट्रीयकरण कर दिया गया। जब भारत ने योजना आयोग का गठन किया तो भारतीय रिजर्व बैंक की जिम्मेदारी बढ़ गई। कृषि में निवेश के द्वारा कृषि को गति प्रदान करने, आम लोगों तक बैंकिंग सुविधा पहुंचाने, तो वहीं भारी उद्योगों की स्थापना जैसे सभी कामों के लिए आरबीआई एक केंद्रीय भूमिका में आ गई। खासकर 60 के दशक में जब रिजर्व बैंक ने कई मायनों में विकास को प्रेरित करने के लिए वित्त का उपयोग करने की अवधारणा और अभ्यास की शुरुआत की। बैंक ने संस्थागत विकास में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और Deposit Insurance and Credit Guarantee Corporation of India, Unit Trust of India, Industrial Development Bank of India, National Bank of Agriculture and Rural Development, Discount and Finance जैसी संस्थाओं की स्थापना में मदद की। साल उन्नीस सौ उनहत्तर में जब चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया तो आरबीआई ने भारतीय बैंकिंग व्यवस्था को और गति प्रदान करते हुए भारत के विकास पर जोर दिया। लेकिन वर्ष 1990 के दशक के बाद जब जब भारत को वित्तीय संकट का सामना करना पड़ा, तब तब आरबीआई ने अपने काम के तरीकों में बदलाव करना शुरू कर दिया। आइए एक एक करके उन संकटों और आरबीआई द्वारा उठाए गए कदम को समझते हैं। देखा जाए तो ऐसे सबसे बड़े संकट का सामना आरबीआई को 1990 के अंत में करना पड़ा, जब भारत भुगतान संतुलन के गंभीर तनाव के दौर से गुजर रहा था। सद्दाम हुसैन द्वारा कुवैत पर आक्रमण के बाद भारत के रेमिटेंस में कमी और तेल की कीमत में वृद्धि के कारण ऐसा हुआ, जिसका भारतीय अर्थव्यवस्था को गंभीर नुकसान झेलना पड़ा। भुगतान संतुलन के चालू खाते पर दोहरी मार पड़ी, प्राप्तियों में कमी आई और आयात के मूल्य में वृद्धि हुई। उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में चालू खाता घाटा बढ़कर सकल घरेलू उत्पाद का तीन प्रतिशत हो गया। आलम यह हो गया कि संकट के चरम पर भारत के भंडार द्वारा वहन किए जाने वाला आयात कवर तीन सप्ताह के ऐतिहासिक निचले स्तर तक गिर गया। उस समय ऐसी अटकलें लगने लगीं कि भारत अपने अंतर्राष्ट्रीय लोन में चूक कर देगा, लेकिन आरबीआई ने भारत की साख गिरने से बचा ली। आरबीआई गवर्नर वेंकट रमन के नेतृत्व में आरबीआई ने एक उत्कृष्ट भूमिका निभाई। आरबीआई ने तरलता का प्रबंधन करने के लिए सोने के भंडार को स्थानांतरित कर दिया, तो वहीं रुपए का दो बार अवमूल्यन किया। इसके साथ ही व्यापार खाते पर रुपए की पूर्ण परिवर्तनीयता की अनुमति दी। इसके अलावा उदारीकरण को बढ़ावा देने के लिए बैंकिंग सुधार, ब्याज दरों का विनियमन और नए निजी बैंक लाइसेंस जारी किए। हालांकि इस संकट से पहले की आरबीआई ने आयात संपीड़न जैसे कार्यक्रम की शुरुआत कर दी थी ताकि आयात पर नकद मार्जिन बढ़ाया जा सके। वहीं वर्ष 2008 के आर्थिक संकट से निपटने के लिए RBI governor why we Reddy के नेतृत्व में संकट पूर्व पूंजी प्रवाह के खिलाफ आरबीआई की नीतियों की प्रशंसा की गई, जबकि संकट के बाद आरबीआई ने डी सुब्बाराव के उदार समायोजन नीति के तहत स्थिति को अच्छी तरह से प्रबंधित किया, जबकि बाद में रघुराम राजन ने रुपए का अंतर्राष्ट्रीयकरण करने और निर्यात को बढ़ावा देने की योजना पेश की।
जब वर्ष 2016 में 500 और 1000 जैसे उच्च मूल्य वाले मुद्रा नोटों का अचानक विमुद्रीकरण कर दिया गया तो कई चुनौतियाँ पैदा हुईं। आरबीआई को तरलता की कमी और आर्थिक व्यवधानों के प्रबंधन के कार्य का सामना करना पड़ा, लेकिन इन सारी चुनौतियों से निपटते हुए आरबीआई ने भारत के विकास को प्रभावित नहीं होने दिया। वहीं जीएसटी के बाद जब देश में आर्थिक गति अचानक से धीमी हुई तो उसे एक बार गति देने के लिए आरबीआई को सामने आना पड़ा। कोविड 19 महामारी के बाद जब देश में आर्थिक गतिविधियाँ लगातार बंद थीं, तब भी आरबीआई ने इन मुश्किलों का सामना किया। आरबीआई की उस समय अपनाई मौद्रिक नीतियों का ही असर रहा कि जहाँ विश्व की सभी अर्थव्यवस्थाएँ आज तक पूरी तरह महामारी के प्रभाव से नहीं निकल पाईं, वहीं भारत ने आर्थिक मोर्चे पर अच्छा प्रदर्शन किया। अब एक केंद्रीय बैंक और बैंकिंग रेगुलेटर के रूप में तो आप आरबीआई के कामों को जानते होंगे, इसलिए आज की चर्चा में हम सिर्फ इस पर बात करेंगे कि आरबीआई आज वित्तीय समावेशन को बढ़ावा देने और भारतीय अर्थव्यवस्था की साख बढ़ाने के लिए क्या प्रयास कर रही है। देखा जाए तो अपनी स्थापना के समय से ही आरबीआई ने लगातार नवोन्मेषी प्रयास किए, लेकिन पिछले कुछ एक वर्षों में इसने अपने दायरों का और विस्तार करते हुए 100% वित्तीय समावेशन का लक्ष्य रखते हुए भारत के आर्थिक विकास को गति देने का प्रयास किया। इस दिशा में बढ़ते हुए वर्ष 2015 में आरबीआई ने भुगतान बैंक और लघु वित्त बैंक स्थापित करने के लिए बैंक लाइसेंस जारी किए। तो 2016 में यूपीआई की शुरुआत की। इसने जहाँ काले धन को रोकने में मदद की, वहीं डिजिटल भुगतान को बढ़ाकर वित्तीय समावेशन भी बढ़ाया है। इसका ही असर है कि वर्तमान में डिजिटल भुगतान सूची में भारत शीर्ष पर है, जबकि वहीं श्रीलंका, मॉरिशस, फ्रांस, संयुक्त अरब अमीरात, सिंगापुर, भूटान, नेपाल जैसे देशों में भी यह प्रणाली कार्यरत है। इतना ही नहीं, हाल ही में भारत ने संयुक्त अरब अमीरात से खरीदे गए कच्चे तेल के लिए रुपए में भुगतान करते हुए भारत के रुपए का अंतर्राष्ट्रीयकरण भी किया है। इसके साथ ही महँगाई पर बेहतर रेगुलेशन के लिए मौद्रिक नीति समिति का गठन किया गया। तो काले धन को समाप्त करने के लिए नोटबंदी जैसे बड़े फैसलों का समर्थन भी किया। वित्तीय समावेशन की दिशा में बढ़ते हुए ही आज एनईएफटी और आरटीजीएस 24/7 365 कार्य कर रहे हैं। तो वहीं क्रिप्टो करेंसी जैसी अस्थिर प्रणाली से देश को बचाने के लिए आरबीआई ने अपनी डिजिटल करेंसी भी लॉन्च की है। यानी साफ है कि आरबीआई बदलती परिस्थितियों के अनुसार खुद को लगातार ढालते हुए भारत के विकास को गति दे रहा है। हालाँकि इसके सामने आज भी कई चुनौतियाँ हैं, तो आइए उन चुनौतियों को समझते हुए आगे की राह जानते हैं। ये सच है कि आरबीआई ने व्यापक आर्थिक प्रबंधन में दक्षता प्रदर्शित की है, लेकिन आज भी बैंकिंग विनियमन और पर्यवेक्षण में सुधार की गुंजाइश बनी हुई है। जैसे कि कुछ ही समय पहले यस बैंक का मामला सामने आया था। इसके अलावा आज तक कोऑपरेटिव बैंक की समस्या भी पूरी तरह नहीं सुलझ पाई।
हालांकि बैंकिंग प्रणाली में गैर निष्पादित संपत्तियां या एनपीए काफ़ी कम हुआ है, पर बड़े पैमाने पर बैंकिंग अकाउंट से राइट ऑफ होना एक समस्या बना हुआ है। इसके अतिरिक्त विनियमित संस्थाओं से निपटने में पारदर्शिता को लेकर चिंताएं बनी हुई हैं, जैसा कि पेटीएम पेमेंट्स बैंक के मामले में देखा गया। ऐसे में ज़रूरी है कि इस पर ध्यान दिया जाए। वहीं आरबीआई के प्रभावी कामकाज के लिए आरबीआई की स्वायत्तता बनाए रखना भी महत्वपूर्ण है। बैंकिंग नियमन में आरबीआई को सशक्त बनाने वाले कानूनी बदलाव पर सरकार को विचार करना चाहिए। इसके अलावा मौद्रिक नीति के संभावित राजकोषीय प्रभुत्व को रोकने के लिए राजकोषीय अनुशासन भी आवश्यक है। सहकारी बैंकों पर भी बेहतर रेगुलेशन के प्रयास किए जाने चाहिए। तो वहीं नई चिंताओं को देखते हुए आरबीआई को फ्री हैंड देने पर भी विचार करना चाहिए। तो व्यूअर्स, आज की चर्चा के लिए इतना ही। चलिए चर्चा को विराम देते हुए नोट कर लेते हैं आज का सवाल। आज का सवाल है, भारतीय अर्थव्यवस्था के विकास में आरबीआई की भूमिका का मूल्यांकन कीजिए। दोस्तों, आज के आर्टिकल में बस इतना ही। नेक्स्ट एपिसोड में फिर से मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।